दोस्तों ये तो सभी जानते हैं कि हवाई जहाच पेट्रोलियम एधन से चलते हैं हवाई जहाच को देखकर आपके मन में भी कभी न कभी ये सवाल जरूर आया होगा कि इतना भारी भरकम हवाई जहाच चलने में कितना एधन खर्च करता है तो देखते रहे हैं इस वीडियो को, आज मैं आपसे इस वीडियो में से बारे में बात करने वाला हूँ So hi guys, मैं हूँ प्रवीन, आप देख रहे हैं मेरा चैनल, let's start it एक वक्त था जब सिर्फ अमीर लोग ही हवाई सफर करते थे लेकिन अब ये middle class तक पहुँच गया है अमूमन किसी भी समय में हवाँ में सफर करने वालों की संख्या 10 लाग के आसपास होती है ये तो हम सभी जानते हैं कि हवाई जहाज petroleum इधन से चलते हैं हवाई जहाज को देखकर आपके मन में भी ये सवाल तो जरूर आता होगा कि इतना भारी भरकम जहाज चलने में कितना इधन खर्च करता होगा ये जानकर आप जरूर हैरान रह जाएंगे क्योंकि बोईंग 747 जैसे विमान प्रती सेकेंड में लगभग 4 लीटर इंधन खर्च करते हैं 10 घंटे की उडान के दौरान लगभग 150,000 लीटर फ्यूल खर्च होता है बोईंग की वेबसाइट के अनुसार बोईंग 747 एक किलोमीटर में लगभग 12 लीटर इंधन खर्च करता है यानि एक बोईंग 747 में 12 लीटर इंधन में 500 लोग 1 किलोमीटर का सफर तै करते हैं इसका मतलब है कि एरोप्लेन प्रति व्यक्ति प्रति किलोमीटर 0.027 लीटर का इधन खर्च करता है एक कार एक लीटर में लगभग 15 किलोमीटर की माइलेज देती है इसलिए अगर देखा जाये तो बोईंग 747 में किसी एक व्यक्ति का सफर कार की तुलना में बहतर होता है लेकिन जब कार में 4 या 4 से ज़्यादा लोग बैट जाये तो कार बहतर विकल्प होती है लेकिन यहां इस बात को ध्यान में रखना चाहिए कि वोईंग 747 900 किलोमीटर प्रते घंटे की रफ्तार से चलती है तो दोस्तों उमीद है आपको यह जानकारी हो गई होगी कि हवाई जहाज एक किलोमीटर चलने में कितना इंधन खर्च करता है आप हमें कमेंट करके बताईए क्या आपने हवाई यातरा की है और अगर आपने हवाई यातरा की है तो आपके मन में यह सवाल आया था या नहीं उमीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेर करना ना भूले और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाओ चल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना ना भूले और अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब ने किया है तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल तुरन सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दे जिससे आने वाले वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए मिलता है अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों